नमस्कार दोस्तों, Niegrofield चैनल में आपका फिर से सवागत है आज का हमारा वीडियो पोर्ट में लगए होए पोधों की मल्चिंग पर है आज की वीडियो में हम जानेंगे कि मल्चिंग की तरह से करना बेश्ट रहेगा साथ ही साथ यह भी जानेंगे कि मल्चिंग से पहले और बाद में हमें कौन-कौन से कारे करने चाहिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है या फिर आप हमारे चैनल पर ना है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले इससे आपको हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करें, सेर भी करें तो आईए आज की वीडियो का हम स्टार्ट करते हैं दोस्तों गर्मिया बढ़ चुकी है और आने वाले दिनों में माई और जून के महिनों में और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा ऐसे में हमें पोर्ट में लगे हुए पोधों को गर्मियों से बचाने के लिए मल्चिंग करना बहुत जरूरी हो जाता है मल्चिंग करने से पोर्ट की मिट्टी जल्दी ड्राइ नहीं होती है सनलाइट डारेक्ट मिट्टी पर नहीं पड़ती जिससे कि हमारा मिट्टी गर्म नहीं होता है पोर्ट की मिट्टी में ठंड़क बनी रहती है दोस्तों मल्चिंग के लिए हम किस तरह के सामान को यूज कर सकते हैं इस पर बात करें तो हम तमाम ऐसे समानों को यूज़ कर सकते हैं जो वाटर को ज्यादा एबजोर्ड कर सके और वाटर को लंबे समय तक होल करने की कैपसिटी उनमें हो इसके लिए हम कोकोनट हस्क लकड़ी के बुरादे सुखी हुई पत्तियां धान के छिलके इसके अलावा गेहु और धान की भूसी भी यूज़ कर सकते हैं इन सभी में कोकोनट हस्क बेश्ट रहेगा और यह बड़ी आसानी से सभी घरों में मिल भी जाता है इसलिए मैं भी कोकोनट हस्क को ही यूज़ करूंगा उससे पहले एक से डेड़ इंचेस तक की मिटी को हम निकाल आप नारियल के छिलकों को इस तरह पतली-पतली फाड़ कर इस तरह आप बना सकते हैं और इसको हमें गमलों में अच्छी तरह से इसको बिछा देना है देन हमें इसमें मिटी की पतली से लेयर चड़ानी है इससे इसके बीच-बीच के गेप भर जाएंगे दोस्तों अब हमारा मल्चिंग का कार ये कम्प्रिट हो चुका है अब हमें लास्ट में इट के टुकड़े खप पर पत्थर जो भी हमारे पास आसानी से मिल जाए उसकी एक लेयर चड़ानी है जिससे की वाटरिंग करने पर हमारा मल्च अपनी जगर से हिले नहीं कि अब हमें इसमें वाटरिंग करनी है अभी घर्मियों में आप उपर से वाटरिंग करें पोधों की पतियां पूरी तरह से भीग जाना चाहिए गिली हो जानी चाहिए और पतियों में जो डुस्ट जमा रहता है दूल कर निकल जाए इससे पौधों को फोटो सिंथेसिस में मदद मिल पाएगी अपना भोजन आसानी से बना सकेंगे और और एक बात दोस्तों आप जो भी खाद फडिलाइजेस पौधों को देना चाहते हैं वो मल्चिंग से पहले ही कर लें जिससे मल्च को बार बार हटानी की कुछ न कुछ फायदा जरूर मिलेगा वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेर भी करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथी साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें जिससे आपको हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे वीडियो को देख